क्या आप एक अच्छे वक्ता बनना चाहते हैं, यानी कि एक अच्छे एंकर बनना चाहते हैं? क्या आप जब स्टेज पे चढ़ते हो तो आपको पसीने छूटने लगते हैं या फिर आपके शब्दों शब्दकोश कम पड़ जाते हैं? यदि इसका जवाब हाँ है तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप सही वीडियो देख रहे हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप जब स्टेज पे होते हैं, एंकरिंग कर रहे होते हैं, तो आप अपनी वोकैब का कैसे ध्यान रख सकते हैं और जो सामने जो आपके जनता है या फिर आपकी ऑडियंस है उसको आप कैसे इम्प्रेस कर सकते हो अपनी शब्दकोश से। सो चलिए इस वीडियो में हम सब सीखने की कोशिश करेंगे। So let's start the video. नमस्कार दोस्तों, you are watching the rural fight with Som sir. So आज uh, मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा कि आप जब स्टेज पे होते हैं तो अपनी पर्सनैलिटी किसी की डिस्कस करनी है या फिर अपनी वोकैब पावर कैसे आप बिल्ड बिल्डअप कर सकते हैं और अपनी वोकैब पावर का कैसे आप ध्यान रख सकते हो। You know everyone, आप यदि एक अच्छे वक्ता बनना चाहते हैं तो अच्छे वक्ता के लिए दो चीज़ें बहुत ज़रूरी होती हैं। एक तो आपका कॉन्फिडेंस, और कॉन्फिडेंस के साथ साथ सही शब्दों का सही व्यक्ति के लिए सही टाइम पे सही वर्ड का यूज़ करना है, चयन करना ही हमारा एक अच्छे वक्ता बनने की तरफ पहला कदम होता है। यदि आप सही व्यक्ति के लिए सही वर्ड यूज़ करते हो, विद कॉन्फिडेंस यूज़ करते हो, तो आप एक अच्छे वक्ता बन सकते हैं और एक अच्छे वक्ता कहला सकते हो। यदि आपकी वोकैब पावर स्ट्रॉन्ग नहीं है, आपके पास अच्छे शब्द नहीं है, तो आपको थोड़ी सी दिक्कत आएगी आपकी ऑडियंस को बांध के। तो चलिए इस वीडियो में हम सीख लेते हैं क्या क्या वर्ड्स हम अपनी एंकरिंग के दौरान यूज़ कर सकते हैं जिससे जो आपकी ऑडियंस है या फिर आपके चीफ गेस्ट हैं, आपके गेस्ट हैं, उनको हम सम्मानित कर सकते हैं अपने वर्ड से, अपनी वाणी से। तो सबसे पहला वर्ड है यंग। जब भी आप स्टेज पे होते हो, किसी को आप इंट्रोड्यूस करवाते हो तो कह सकते हो कि now I am going to call very young, ठीक है। और यंग के साथ साथ और भी बहुत सारे वर्ड यूज कर सकते हो, जैसे यंग टैलेंटेड, ठीक है। टैलेंटेड मतलब जिसके अंदर बहुत टैलेंट कूट कूट के भरा हो। और ये दो दोनों वर्ड जो मैंने बताया बहुत ही कॉमन वर्ड है। इन वर्ड्स को आप किसी भी किसी भी पर्सन के लिए यूज कर सकते हो। He is very young, he is very talented, ठीक है। और इसके साथ तीसरा जो वर्ड है वो आप यूज कर सकते हो, he is very young, talented and handsome, या फिर आप यूज कर सकते हो वेरी इंटेलेक्चुअल। तो इस तरह से बहुत सारे वर्डों की नॉलेज या फिर बहुत सारा जो वोकैबुलरी है मैं यहाँ पे दूंगा, वो आपका चयन आपको अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन करना है कि आपकी जैसे जैसे पर्सन हो उसके अकॉर्डिंग आपको अपनी वोकैबुलरी में से आपको शब्दों का चयन करना है। यदि आपको दिखे कोई सामाजिक काम करने वाला है, जैसे कि गली मोहल्ले या आपके डिस्ट्रिक्ट में कोई भी ऐसा लगता है कि सोशल वर्कर है, सोशल एक्टिविटीज़ में बहुत बढ़ चढ़ करके भाग लेने वाला है, तो उसको हम कह सकते हैं ही इज़ वेरी सोशलिस्ट और ही इज़ सोशलिस्ट, ठीक है, वह एक समाज सेवी है, ठीक है। तो इसको बुलाने के लिए हम कह सकते हैं ही इज वेरी सोशलिस्ट और I am going to call very young, talented and socialist, ठीक है। हाँ, सो नेक्स्ट वर्ड की तरफ देख लेते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एंथुजियास्टिक। एंथुजियास्टिक का मीन्स होता है जिसके अंदर जोश भरा हो, जोशीला हो, उसके लिए हम एंथुजियास्टिक यूज कर सकते हैं।
ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है एनर्जेटिक। एनर्जेटिक एनर्जी से बना वर्ड है, तो एनर्जी का मतलब भी क्या होता है, जिसके अंदर पूरी ताकत हो, जोश हो, तो एनर्जेटिक भी उसी से बना वर्ड है कि हम किसी के लिए यूज कर सकते हैं। I am going to call very young talented and energetic actress whatever, नाम किसी का भी आप अकॉर्डिंग टू द कंडीशन देखना है कि आप किसको बुला रहे हो, ठीक है। तो एनर्जेटिक भी यूज कर सकते हो जोशीला के लिए, जोश जिसके अंदर भरा हो, जिसके अंदर एनर्जी भरी हो, उसके लिए एनर्जेटिक यूज कर सकते हैं। सो नेक्स्ट वर्ड है ब्रेव। ब्रेव आपको लगता है कि कोई बहादुरी का काम जो, जो करते हैं, जैसे, अ, कोई माउंटेनियर है, माउंटेनियर है, जैसे, अ, पहाड़ों पे चढ़ना इतना आसान काम नहीं होता जितना हम मानते हैं। यदि, अ, कोई ऐसा पर्सन है जिसने कोई भी ब्रेव का या फिर कोई बहादुरी का काम किया है, तो उसके लिए हम कह सकते हैं I am going to call very young talented and brave person, got it. तो ब्रेव भी यूज कर सकते हैं। एक वर्ड और यूज कर सकते हैं बोल्ड। बोल्ड भी बहादुरी के लिए यूज किया जाता है, जैसे कोई, आ, किसी से किसी का भी जवाब देने में सक्षम हो और किसी से बिना डरे, बि-, बिना पार्शियलिटी किए किसी का जवाब सही दे अपने तरीके से, तो वो भी एक बोल्ड हो सकता है। बोल्ड को हम बहुत तरीके से यूज़ करते हैं, जैसे निर्भीक और, आ, जो निडर हो उसके लिए भी हम यूज़ करते हैं। ही इज़ वेरी बोल्ड और she is very bold actress. Next word है हमारा लेबोरियस। लेबोरियस हम उसके लिए यूज़ कर सकते हैं जिसको आपको लगता है कि उसने, अ, यहाँ तक पहुँचने में या फिर अपनी लाइफ में बहुत मेहनत की है और बहुत मेहनती बंदा है, अपनी, अ, लाइफ में बहुत मेहनत करता रहता है, तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हो ही इज़ वेरी लेबोरियस। या फिर इसके लिए यूज़ कर सकते हो आप डिलीजेंट। डिलीजेंट मीन्स भी मेहनती होता है, ही इज़ वेरी डिलीजेंट और, uh, I am going to call a very diligent young talented person mister dash dash. So इस तरह से आप यूज़ कर सकते हो। Let's have a look at the next, next word. So next word है इमिनेंट। इमिनेंट मीन्स होता है प्रसिद्ध, फेमस। यदि आप, आपको लगता है कि कोई पर्सन किसी चीज़ में फेमस है, चाहे वो किसी भी फील्ड में हो, चाहे स्पोर्ट्स में हो, चाहे राजनीति में हो, किसी में भी अपनी पकड़ बनाए हुए हो, तो उसके लिए हम यूज़ कर सकते हैं eminent. Eminent, he is an eminent writer, he is an eminent player. Okay, so let's have a look at the next. तो नेक्स्ट वर्ड है लीजेंड। लीजेंड एक ऐसे पर्सन के लिए यूज करते हैं जो, आ, किसी भी फील्ड में ज़्यादा समय से एक्टिव हो, ज़्यादा, आ, समय से टिका हुआ हो। जैसे now I am going to call the legend of the cricket mister Sachin Tendulkar. Now I am going to call the legend of Bollywood mister Salman Khan. तो इस तरह से आप लीजेंड वर्ड का भी यूज कर सकते हैं। Let's have a look at the next word. Next word है काइंड हार्टेड। काइंड हार्टेड हम उसके लिए यूज करते हैं जो बहुत ही दयालु है, जिसके अंदर दया कूट कूट के भरी हो। जैसे कोई भी छोटी सी मोटी घटना हो उसके ऊपर भी अपनी प्रतिक्रिया देता हो, उसके लिए हम काइंड हार्टेड यूज कर सकते हैं। और ये बहुत ही कॉमन वर्ड है, इसको आप किसी के लिए भी यूज कर सकते हो। He is very kind hearted.
तो ये थे आज की वीडियो में, आज की वीडियो के लिए कुछ ऐसे वर्ड्स जो आपके कुशल वक्ता बनने के लिए सही साबित होंगे। यदि आपने इस वीडियो को एंजॉय किया तो इसके लिए मैं नेक्स्ट पार्ट लेकर के आऊँगा, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो इसलिए नेक्स्ट पार्ट लेकर के आऊँगा। उस पार्ट टू में हम और आ, कुछ वर्ड्स हैं जो बच गए हैं, रह गए हैं, उनको हम डिस्कस करेंगे। यदि आपको ये मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप संतुष्ट हैं या फिर आपको ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हैं तो आप the rural fight with Som sir page को लाइक कर सकते हैं। और यदि इस वीडियो को आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो आप इस वीडियो को सब्सक्राइब कर सकते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में सेकंड पार्ट में, तब तक के लिए देखते रहिए the rural fight with Som sir. Be happy, keep smiling, take care.